यहां वास्तों में यूनिक दिखने वाली crystal clear मचली है इस मचली के बारे में इसकी त्वचा से लेकर इसकी हडियों, रक्त और अंगों तक सब कुछ पूरी तरह से पारदर्शी यानि ट्रांस्पैरेंट है वास्तों में इसके लीबर, गॉल ब्लैडर और पैंक्रिया जैसे अंग भी विक्सित नहीं हुए है क्यूंकि यह इल मचली का लाड़वा यानि बच्चा है और इसको लेप्टोसेफलस कहा जाता है